हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग आई हो बढ़िया होंगे आज मैं आप लोगों से साम की नास्ते के लिए बहुत बढ़ी है रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि हम बनाने वाले हैं रोस्टर चने से और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्ल इसे बोल में डालेंगे बड़ा सा बोल हमने इस ले लिया है ताकि सारी चीजें हम अच्छे से इसमें मिक्स कर पाएं और इसमें हम अब प्याज धनिया पत्ता हरा मिर्चा सारा डाल के मिक्स करेंगे तो सबसे पहले में आपे प्याज डालेंगे यहां पे हमने एक वह लिए सकते हैं अब सफेद नमक की बजाए काला नमक का भी यूज कर सकते हैं अब इसमें हम वन इस्पून मस्टर्ड ओयल डालेंगे अगर आप मस्टर्ड ऑल नहीं पसंद करते हैं तो उसकी हम नीबू डालेंगे यहां पर मैंने अवर नीबू का जूँ सवोर लेना है अगर आप spicy नहीं खाते हैं तो green chilli को आप skip कर सकते हैं, अब last में हम धनिया पत्ता डालेंगे इसमें, यहाँ पर हमने धे सारा धनिया पत्ता काट लिया है, और अब चाट में हम 2 इस्पुन धनिया पत्ता डालेंगे, धनिया पत्ति आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं अब सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए फटा फट रोश्टर्ट चना चाठ हमारा रेडी हो चुका है और हाँ हमको ये चना चाठ बना के रखना नहीं है तुरंत आप बनाईए और तुरंत सर्ब कर दीजिए वरना चना हमारा सॉफ्ट हो जाएगा और दूसरे साइड हमने चाय चड़ा के रखी है और अब फटा फट हमारा साम कनास्ता रेडी हो चुका है और ये चना चाठ जितना हिल्दी है उतना ही जाता टेस्टी लगता है अगर आप चाहें तो चना चाठ आप अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं बस फटा फट चना चाठ बनाईए और फटा फट बच्चे के लिए एक ग्लास दूद रेडी करिए और उन्हें सामका नास्ता सर्ब करिए लेकिन आप ये ध्यान रखिएगा कि अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो इसमें से चिली स्किप कर दीजिएगा और आपके घर पे कोई महमान आया है तो फटा फटा आप रोस्ट चना चाठ रेडी कर सकते हैं और चाय कॉफी या कोल्डरिंग के साथ उन्हें सर्ब कर सकते हैं और अगर आप लोगों को मेरी रेसेपी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए थैंक यू फार वाचिंग बाई